हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। इस वीडियो में मैं अपने व्यूअर्स को कुछ मैसेज देना चाहता हूं। अगर व्यूअर्स चाहते हैं कि वो मेरे चैनल पे सभी वीडियोस को देखें तो वो यहां पे इस नाम को वेब ब्राउजर में क्लिक करके इस चैनल तक पहुंच सकते हैं। इसके अलावा मैंने अपने वीडियोस को ऑर्गेनाइज करने की कोशिश की है। मैंने एक ब्लॉग बनाया है Jagvinder Singh dot blogspot dot com के नाम से। लिंक को आप क्लिक करके डायरेक्टली यहाँ पे पहुंच सकते हैं और यहाँ पे हमारे वीडियोज हैं। तो यहाँ से आप मैंने ऑर्गेनाइज करने की कोशिश की है। कुछ सर्वर वीडियोज हैं, कुछ हमारी सिस्को वीडियोज हैं। आप किसी भी लिंक पे क्लिक करके उस पर्टिकुलर वीडियो को चेक कर सकते हैं। देखिए ये वीडियो है, आप यहाँ से भी इसको रन कर सकते हैं। अगर आप दोबारा से सिस्को वीडियोस देखना चाहते हैं या इस साइट पे मौजूद और वीडियोस को क्लिक करना चाहते हैं तो यहाँ से आप उस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर वीडियो को देख सकते हैं। स्क्रॉल डाउन करके अगर आप चाहते हैं कि ये जो इन्फॉर्मेशन है जो मैं अपलोड करता हूँ न्यू वीडियोस को वो आपके मेल बॉक्स में आ जाए तो आप इसको यहाँ पे सब्सक्राइब कर सकते, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके, या फिर जब आप वीडियो देख रहे होते हैं तो यहाँ पे भी देखिए एक ऑप्शन आती है सब्सक्राइब की, तो आप यहाँ से सब्सक्राइब करके अपने मेल बॉक्स में ये सभी वीडियोस को ले सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप यहाँ से लाइक बटन प्रेस कर सकते हैं। अगर आप मेरे फेसबुक पेज के साथ कनेक्ट होना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए आप इसको क्लिक करेंगे तो मेरा फेसबुक पेज ओपन हो जाएगा। चलिए शॉर्ट मैसेज के बाद हम इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए disaster recovery के इस वीडियो में हम जानते हैं कि अगर हमारा सर्वर पूरी तरह से फेल हो जाए तो उस केस में हम इस डिजास्टर से कैसे रिकवर करेंगे। तो हम एक सिनेरियो लेते हैं जिसमें हमारे मल्टीपल डोमेन्स हैं या एक डोमेन है और उसके अंदर हमारे डोमेन कंट्रोलर्स इंस्टॉल्ड हैं, और इनमें से अगर हम मानते हैं कि हमारा एक डोमेन कंट्रोलर फेल हो जाता है और डोमेन कंट्रोलर फेल होने के बाद उसके ऊपर रखा हुआ सारा का सारा डेटा यानी कि एक्टिव डायरेक्टरी डेटाबेस हमारा खत्म हो जाता है। अब इस केस में हमें एक नया सर्वर लेके आना पड़ेगा। नया सर्वर आने के बाद मुझे एक्टिव डायरेक्टरी दोबारा से इसके ऊपर इंस्टॉल करनी पड़ेगी। तो एक तरीका तो यह है कि हम इसके ऊपर एक्टिव डायरेक्टरी इंस्टॉल कर दें और इसको नया डोमेन का मेंबर बना दें और डेटा रेप्लिकेट करवा दें। लेकिन हम disaster recovery में अगर चाहते हैं कि हमने जो बैकअप पहले से ले रखा है, जो हम बैकअप यूज़ करते आ रहे हैं अपने बैकअप सीरीज में, उसमें हमने System state Recovery का बैकअप भी ले रखा था और उसमें हमारा फुल एक्टिव डायरेक्टरी डेटाबेस का बैकअप भी हमारे पास अवेलेबल है, तो उसी बैकअप को यूज़ करके हम फुल server failure के केस में भी अपने डेटा को कैसे रिकवर कर सकते हैं, इस वीडियो में हम ये सीखते हैं। तो इसके लिए मैं अपने सर्वर के ऊपर जाता हूँ, वो सर्वर जो हमने एक फ्रेश सर्वर लिया है ऐसा मानते हैं, और उसमें हमने डीवीडी इंसर्ट की है अपने 2008 की, और उसमें हमने वो डिस्क भी रखी है जिसमें मेरा बैकअप मैंने लिया था, और मेरे पास मेरे सर्वर के ऊपर एक फ्रेश हार्ड डिस्क भी है, यानी कि दो हार्ड डिस्क, एक जिसके ऊपर मैं इंस्टॉलेशन करना चाहता हूं एक्टिव डायरेक्टरी की और दूसरा जिसके ऊपर हमारा बैकअप लिया हुआ है। तो इस प्रैक्टिकल को परफॉर्म करने के लिए मैं अपने सर्वर के ऊपर जाता हूं।
तो मैं अपने सर्वर पे आ गया और सर्वर मेरा डीवीडी से बूट कर चुका है, उस डीवीडी से जिसमें Server 2008 की डीवीडी इंसर्टेड है। और इसके बाद मैं नेक्स्ट बटन पे क्लिक करता हूँ। तो अगर मुझे फ्रेश इंस्टॉलेशन करनी है तो मैं इंस्टॉल नाउ बटन को क्लिक करूँगा, लेकिन क्योंकि हम इसको रिपेयर करना चाहते हैं और इसमें एक डिस्क लगी हुई है जिसमें हमने पहले बैकअप लिया हुआ था, तो मैं क्लिक करता हूँ रिपेयर योर कंप्यूटर पे। इसको क्लिक करने के बाद अगर पहले से इसके ऊपर कोई ऑपरेटिंग सिस्टम इसकी ड्राइव में इंस्टॉल्ड है तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा, लेकिन हमने फ्रेश हार्ड डिस्क ली है और एक वो हार्ड डिस्क है इसमें जिसमें हमारा बैकअप है, जिस वो जो मैंने पहले लिया था हमारा सर्वर ख़राब होने से पहले का बैकअप। तो मैं इसको नेक्स्ट क्लिक करता हूँ और यहाँ पे एक पहली ऑप्शन है विंडोज़ कंप्लीट पीसी रिस्टोर, तो मैं इसको क्लिक करता हूँ रिस्टोरेशन प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए। ये बैकअप्स को ढूंढ रहा है और देखिए इसने एक बैकअप ढूंढ लिया और उसकी डेट आपको बता रहा है और हमारे कंप्यूटर का नाम जो कि डी सी वन है। तो ये जब भी हमने बैकअप लिया होगा उसके हिसाब से आपका डेट और टाइम और आपकी लोकेशन जो इस समय सी ड्राइव है वो बता रहा है। अगर हम इस बैकअप से रिस्टोर करना चाहते हैं तो नेक्स्ट बटन को क्लिक करेंगे, या फिर हम दूसरे किसी और बैकअप से इसको रिस्टोर करना चाहें, अगर कोई और बैकअप डिस्क भी मेरे पास हो तो मैं इसको इस बटन को क्लिक करके आगे का प्रोसेस कंटिन्यू कर सकता हूँ। तो मैं use the latest available backup, जो कि एक ही है हमारे केस में और रिकमेंडेड भी है, इसी को सिलेक्ट करके नेक्स्ट पे प्रेस करता हूँ। अब आपको एक मैसेज आई है कि आप कुछ डिस्क को एक्सक्लूड करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते, और मैं आपको एक बात बता दूं कि जिस डिस्क के ऊपर बैकअप होता है वो ऑलरेडी एक्सक्लूडेड होती है, और अगर इसमें सर्वर में आपकी बहुत सारी डिस्क लगी होंगी तो आप एक्सक्लूड डिस्क को क्लिक करके एक एक करके उनको एक्सक्लूड कर सकते हैं। तो मेरे इस सर्वर के ऊपर दो ही हार्ड डिस्क लगी हुई हैं, एक फ्रेश हार्ड डिस्क और एक जिसके ऊपर हमने बैकअप पहले ले रखा है और अब उसी बैकअप से हम यहाँ पे रिस्टोरेशन करने वाले हैं। तो मुझे इसको और कुछ एक्सक्लूड करने की ज़रूरत नहीं है और मैं नेक्स्ट को प्रेस करता हूँ। अब मुझसे कंफर्मेशन पूछ रहा है, इस कंप्लीट पीसी रिस्टोर में Windows complete PC restore is ready to restore your computer using the following backup. अगर आप इसको कंफर्म करना चाहते हैं तो आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। आपको डिस्क टू रिस्टोर बता रहा है सी ड्राइव। हम इसको फिनिश करते हैं प्रोसेस को। एक इंफॉर्मेशन आपके पास आती है कि अगर आप इसको कंफर्म करेंगे तो जो आपकी डिस्क है उसके ऊपर रखा हुआ आपका सारा का सारा डेटा खत्म हो जाएगा, क्योंकि इसके बाद डिस्क फॉर्मेट होगी। तो क्योंकि जिस डिस्क से हमने रिस्टोर प्रोसेस परफॉर्म करना है ये उसको फॉर्मेट नहीं करेगा क्योंकि वो ऑलरेडी एक्सक्लूडेड में है। तो मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, आई कंफर्म और ओके पे क्लिक करता हूँ। तो देखिए मेरा रिस्टोरेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है और लिखा आ रहा है स्टार्टिंग रिस्टोर। इस रिस्टोरेशन प्रोसेस को कुछ समय लगेगा, तो मैं उतनी देर के लिए वीडियो को पॉज करता हूं और जैसे ही ये रिस्टोरेशन प्रोसेस खत्म होता है उसके बाद वीडियो को कंटिन्यू करता हूं।
तो देखिए प्रोसेस होने के बाद लेस देन अ मिनट अपने आप ही ये रीस्टार्ट हो जाएगा हमारा सिस्टम। अगर आप इसको रीस्टार्ट करना चाहते हैं तो रीस्टार्ट नाउ पे क्लिक कीजिए। तो देखिए कंप्यूटर रीस्टार्ट होने के बाद में Windows Server 2008 OS तो आ ही गया है। अब हमें ये चेक करना है जब ये कंप्लीट होता है प्रोसेस कि उसके बाद हमारा जो हमारा बैकअप हमने लिया था उससे हमारा एक्टिव डायरेक्टरी डेटाबेस और बाकी डेटाबेस भी वापस आया है कि नहीं आया। तो ये कुछ समय ले रहा है, तो उतनी देर के लिए मैं वीडियो को पॉज करता हूँ। तो देखिए हमारा सर्वर बूट कर गया है। अब मैं कंट्रोल ऑल्ट और डेल प्रेस करता हूँ तो देखिए मेरे डोमेन का नाम लिखा आ रहा है अपने आप से, जो कि king डॉट जे एस टी और उसका एडमिनिस्ट्रेटर। तो मैं पासवर्ड एंटर करता हूँ जो भी हमारे एडमिनिस्ट्रेटर का पासवर्ड है, और ये लॉगिन होने की कोशिश कर रहा है, यूज़र सेटिंग्स अप्लाई कर रहा है, डेस्कटॉप को प्रिपेयर कर रहा है। ये कुछ समय ले रहा है, उतनी देर के लिए वीडियो को पॉज करता हूँ। तो देखिए कंप्यूटर मेरा बूट कर गया है और मेरे सामने सर्वर मैनेजर आ रहा है। तो मैं इसके रोल्स में जाता हूँ। एक्टिव डायरेक्टरी डोमेन सर्विसेज इस पर इंस्टॉल्ड है। एक्टिव डायरेक्टरी का स्ट्रक्चर, हमारा किंग डॉट जे एस टी और हमारे कंप्यूटर्स, जो भी हमारे कंप्यूटर्स होंगे, हमारा सेल्स ओ यू, उसमें रखे हुए हमारे यूज़र्स, सब कुछ वापस आ गया है। और ये वही सेटिंग्स हैं, वही कॉन्फ़िगरेशन है जो हमने बैकअप लेते समय हमारे पास थी। और मेरे को बिना कोई मैंने डायरेक्टली ऑपरेटिंग सिस्टम डाले सीधा बैकअप से इसको रिस्टोर कर दिया। और जरा कंप्यूटर में जाके हम ड्राइव में देखते हैं उस ड्राइव को जिसमें हमने बैकअप लिया था और उस वहां से रिस्टोर किया है। तो देखिए ये वही बैकअप है, विंडोज इमेज बैकअप, और जिसमें मेरे डोमेन कंट्रोलर का नाम यानी कि डी सी वन आ रहा है। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि कैसे हम अपने बैकअप से अपने server failure के केस में डेटा को बैकअप से रिस्टोर कर सकते हैं और डिजास्टर से रिकवरी कर सकते हैं उस बैकअप से जो हमने पहले कभी server fail होने से पहले परफॉर्म किया था। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.